नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका it neha educator channel में। NCERT के रिक्रूटमेंट के बारे में अगर आपको नहीं पता है अभी तक, और जिसमें आपको वेरियस पोस्ट के लिए जो है अप्लाई करने के लिए इनवाइट किया गया है, ये आपका एडवर्टीजमेंट देख सकते हैं। इसमें लगभग 42 जो है सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग जो ये वैकेंसी है वो बताई गई है, जिसमें प्रोफेसर की भी काफ़ी सारी अलग अलग सब्जेक्ट को लेकर के वैकेंसी है और इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में भी काफ़ी सारी जो है वैकेंसी इसमें आई है। लाइब्रेरियन, असिस्टेंट लाइब्रेरियन की भी इसमें वैकेंसी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इससे पहले जो कुछ वैकेंसी है ये आपके mechanical engineering, agriculture, civil engineering से रिलेटेड है। अब आपके नेक्स्ट जो पेज है उस पर आपकी जो दी गई है वो फूड टेक्नोलॉजी एंड प्रोसेसिंग से रिलेटेड वैकेंसी है। एक आपकी है लाइब्रेरियन और एक आपकी है असिस्टेंट लाइब्रेरियन से रिलेटेड वैकेंसी इसमें दी गई है। तो यहाँ पर आप वेरियस पोस्ट जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, जिसमें भी आप एलिजिबल है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और पूरी जो आपकी भर्ती है इसके बारे में जो प्रक्रियाएँ हैं, क्या कुछ इसमें जानना ज़रूरी है, वो सभी हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन से स्टार्ट करते हैं। पोस्ट के अकॉर्डिंग तो पोस्ट आपके पहले साइकोलॉजी से रिलेटेड है, तो इसमें जो है आपकी एजुकेशनल साइकोलॉजी, तो पहले आपकी है इसमें professor, associate professor और आपकी assistant professor, इससे रिलेटेड आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आ, हम बात कर रहे हैं गाइडेंस एंड काउंसलिंग के लिए भी यहाँ पर जो है दिया गया है इसमें associate professor and assistant professor के लिए। नेक्स्ट आपकी जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप इनके लिए एलिजिबल हैं और आपके पास ये जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन अगर आप रखते हैं तो आप ज़रूर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं जो आपके जो एक और पोस्ट है, professor से अलग है वो। तो यहाँ पर आप एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में भी देख सकते हैं। यहाँ पर आपके मैकेनिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, सिविल इंजीनियरिंग से, इलेक्ट्रॉनिक्स आईटी डिपार्टमेंट से, बिजनेस मैनेजमेंट में भी है।
Hospitality, travel and tourism से रिलेटेड भी वैकेंसी इसमें दी गई है। अब नेक्स्ट आपकी जो एक और इम्पॉर्टेंट वैकेंसी है वो आपकी लाइब्रेरियन की है और असिस्टेंट लाइब्रेरियन की। लाइब्रेरियन के लिए इसमें जो क्वालि क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, master degree in library science, तो एम एल आई एस आपके पास हो जाना चाहिए, एम लिब आपके पास होना चाहिए, जिसमें भी आपको फिफ्टी फाइव परसेंट आपके मार्क्स जो है इसमें आए हों। नेक्स्ट आपका दिया गया है at least ten years as librarian at any level in university library और ten years of teaching as assistant associate professor in library science और ten years experience as college librarian. तो आपके पास लगभग जो है दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी लेवल में जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी होती है, या फिर आपके पास और करके दिया गया है, अगर आपके पास पहला वाला नहीं है तो दूसरा यहाँ पर दिया गया है कि टेन ईयर्स ऑफ टीचिंग, तो आपके पास दस साल का जो है एज ए असिस्टेंट या फिर associate professor के रूप में पढ़ाने का आपके पास एक्सपीरियंस रहा हो, या फिर आपके पास ten years of experience इस कॉलेज लाइब्रेरियन का रहा हो। तीसरा है आपके पास evidence of innovative library service including the integrating integration of ICT in library. ICT का आपके पास जो है uh, ज़रूर ही नॉलेज में होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका P H D degree in library science, information science, documentation, archives and manuscript keeping. Assistant librarian के लिए आपकी जो दी गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं master degree in library science, और इसमें जो आपके वही फिफ्टी फाइव परसेंट मिनिमम आपके मार्क्स उसमें होने चाहिए, और consistently good academic record with knowledge of computerization of library और NET in concerned subject, NET आपने क्लियर कर रखा हो। तो यहाँ पर आप जो है ये जो वेबसाइट दी गई है W W dot N C E R T dot nic dot in, यहाँ पर आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं उनतीस जून 2020 से, और लास्ट डेट जो है आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की या फिर ऑनलाइन अप्लाई करने की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तीन अगस्त तक आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, तो आप इनको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट आपकी जो एप्लीकेशन फ़ी है वो यहाँ पर कितनी है, तो आपके under reserve male, OBC male, EWS male are required to pay जो हज़ार रुपये आपको पे करनी होगी। बाकी आपके no application fee for S T, S C, P W D women के लिए कोई भी जो है फ़ी आपको पे नहीं करनी है, केवल इनको ही पे करनी है जो यहाँ पर मेंशन है। So thank you for watching. ऐसे ही नई रिक्रूटमेंट वैकेंसीज़ के लिए बने रहिए चैनल के साथ। टेलीग्राम पर आपको पहले अपडेट मिल जाती है तो वहाँ पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you.